Hello friends, welcome to my YouTube channel Easiest Solution. Friends, इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज। ये ई कॉमर्स के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, तो आज इसको हम डिटेल में कवर करेंगे। उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार चैनल पे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। दिस इज़ टोटली फ्री, तो आप इसको अभी कर सकते हैं वीडियो को देखने से पहले। So what is E D I? E D I का फुल फॉर्म होता है electronic data interchange. What is electronic data? Electronic data यानी जो डेटा हमारे कंप्यूटर में, हमारे मोबाइल में स्टोर होता है, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक डेटा। और इंटरचेंज का मतलब ये होता है डिफरेंट एंटिटीज़ के बीच में कुछ भी भेजना और रिसीव करना, यानी हम भेज रहे हैं फिर हम रिसीव कर रहे हैं, भेजा और रिसीव किया, दिस इज़ कॉल्ड इंटरचेंज। तो EDI एक सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू इलेक्ट्रॉनिक डेटा का क्या होता है, इंटरचेंज होता है, यानी भेजना और रिसीव करना। कौन ये करता है interchange? Among various business partners, यानी बहुत सारे बिजनेस पार्टनर्स होते हैं, वो EDI के थ्रू क्या करते हैं, बहुत सारे बिजनेस डॉक्यूमेंट्स को सेंड करते हैं और रिसीव करते हैं। EDI is an electronic way of transferring business documents in an organization internally between its various departments or externally with suppliers, customers or any subsidiaries. तो EDI के थ्रू हम क्या करते हैं, बिजनेस डॉक्यूमेंट को एक्सचेंज करते हैं। EDI का जब हम यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल मान लीजिए अमेज़ॉन का हम एग्जांपल लेते हैं, तो अमेज़ॉन के बहुत सारे सेलर्स अमेज़ॉन से जुड़े हुए हैं। आप अमेज़ॉन पे जब भी जाते होंगे तो आप देखते होंगे आपको शूज़ लेने हैं वो भी मिल जाते हैं, आपको बुक्स लेनी है वो भी मिल जाती हैं, आपको मोबाइल, लैपटॉप कुछ भी लेना है, एवरीथिंग इज़ देयर. सो आपको क्या लगता है ये सारी चीज़ें अमेज़ॉन ने अपने पास इकट्ठा करके रखी होंगी आपको देने के लिए? बिल्कुल भी नहीं। अमेज़ॉन से बहुत सारे सेलर्स जुड़े हुए हैं, अमेज़ॉन से बहुत सारे सेलर्स जुड़े हुए हैं अलग-अलग चीज़ के लिए। बुक्स का अलग सेलर, लैपटॉप का अलग, मोबाइल का अलग, शूज़ लेने हैं तो उसके लिए अलग, कपड़े लेने हैं तो उसके लिए अलग। अब मान लीजिए एक कस्टमर को लैपटॉप लेना है और उसने अमेज़ॉन के पास रिक्वेस्ट भेजी, तो अमेज़ॉन क्या करेगा, एक परचेज ऑर्डर जनरेट करेगा और उसको भेज देगा लैपटॉप के सेलर के पास। सेलर जो होगा वो क्या करेगा, इनवॉइस जनरेट करेगा और इनवॉइस को भेज देगा अमेज़ॉन के पास। तो अब ये काम, अब आप सोचिए अमेज़ॉन के पास एक दो कस्टमर तो आते नहीं हैं, अमेज़ॉन के पास लाखों करोड़ों कस्टमर आते हैं। तो अमेज़ॉन अब बैठ के एक एक का ऑर्डर जनरेट करेगा तो कितना टाइम लगेगा। लेकिन यहाँ पे सारा काम कैसे होता है, ऑटोमेटिक होता है। आपकी रिक्वेस्ट गई, ऑटोमेटिकली क्या होगा, परचेज ऑर्डर जनरेट हो जाएगा और ऑटोमेटिकली क्या होगा, सेंड हो जाएगा उस चीज़, उस पर्टिकुलर चीज़ का जो सेलर है। मान लिया आपने कोई पर्टिकुलर लैपटॉप लिया तो उस लैपटॉप का जो सेलर होगा उसके पास ऑटोमेटिकली वो ऑर्डर सेंड हो जाएगा। उस सेलर के पास भी क्या होता है, EDI सॉफ्टवेयर होता है और अमेज़ॉन के पास भी EDI सॉफ्टवेयर होता है, तो इसीलिए ये सारा काम ऑटोमेटिक हो रहा है। अब सेलर के पास जब परचेज ऑर्डर जाएगा, सेलर के पास ऑटोमेटिकली इनवॉइस जनरेट होगा और वो इनवॉइस कहाँ आ जाएगा, अमेज़ॉन के पास। तो ये सारा काम कैसे हो रहा है, ऑटोमेटिकली हो रहा है थ्रू EDI। तो EDI की वजह से हमारा जो टाइम है वो बहुत ही ज़्यादा बच जाता है। अभी हम आगे देखेंगे कि जब ट्रेडिशनल प्रोसेसिंग होती थी, यानी पुराने ज़माने में जब काम होता था तो कितना टाइम लगता था। तो जब हम EDI का यूज़ करते हैं, हमारी एफिशिएंसी क्या होती है, बढ़ जाती है, यानी हम ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर पाते हैं, स्पीड हमारी बढ़ जाती है और हम ज़्यादा लोगों को एक टाइम पे डील कर पाते हैं और हमारी जो एरर्स हैं वो घट जाती हैं, क्योंकि सारा काम ऑटोमेटिक हो रहा है तो हमसे गलती होने के कम चांस रहते हैं, क्योंकि वहाँ पे कंप्यूटर का ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होता है। अब हम फ्रेंड देखते हैं traditional payment, traditional bill processing या डॉक्यूमेंट प्रोसेसिंग। ट्रेडिशनली बिल्स को कैसे एक्सचेंज किया जाता था? तो ट्रेडिशनल टाइम पे यानी पुराने टाइम पे बिल्स को कैसे एक्सचेंज किया जाता था? पहले मान लीजिए बायर को कुछ ख़रीदना है तो वो क्या करेगा, एक ऑर्डर जनरेट करेगा, फिर उसको प्रिंटर के थ्रू प्रिंट करेगा और फैक्स के थ्रू उसे सेलर के पास या सप्लायर के पास सेंड करेगा। सप्लायर क्या करेगा, इनवॉइस जनरेट करेगा और उसको प्रिंट करेगा, फिर फैक्स के थ्रू बायर के पास भेजेगा। तो इतनी सारी प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व होती है। और EDI में क्या होता है, EDI में क्या होता है, मान लीजिए ये है सेंडिंग कंपनी, ये है रिसीविंग कंपनी, यानी ये कंपनी डॉक्यूमेंट सेंड करना चाहती है और ये कंपनी क्या है, रिसीव करेगी उस डॉक्यूमेंट को। तो पहले तो ये जो कंपनी है ये उसको कंप्यूटर पे क्या करेगी, फीड करेगी। ये जो कंपनी है ये उस, जैसे मान लीजिए परचेज़ करना है इस कंपनी को कुछ इस कंपनी से, तो ये कंपनी क्या करेगी, उस डॉक्यूमेंट को जनरेट करेगी कंप्यूटर पे। अब बस उसका काम ख़त्म हो गया। अब EDI ट्रांसलेटर क्या करेगा, उसको एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट करेगा, यानी बिजनेस में जो भी फॉर्मेट चलते हैं उस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट करेगा। और फिर वो जब EDI डॉक्यूमेंट तैयार हो जाएगा ट्रांसलेट होने के बाद, फिर वो उसको क्या करेगा, नेटवर्क के थ्रू सेंड कर देगा। अब EDI, EDI network service provider, ये कौन होते हैं जो हमें EDI सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करते हैं, सॉफ्टवेयर को मेंटेन करवाना, ये सारा काम कौन करते हैं, कुछ कंपनीज होती हैं जो EDI के, EDI का काम ही देखती हैं। तो जैसे मान लीजिए मैंने एक बिज़नेस स्टार्ट किया, मुझे अपने बिज़नेस में EDI सॉफ्टवेयर चाहिए है, तो मैं क्या करूँगा, उन कंपनी से कांटेक्ट करूँगा, तो वो मेरे वहाँ इंस्टॉल करेंगी, उसका मेंटेनेंस करना, सारा काम वो कंपनी करती है। तो उन्हें हम बोलते हैं EDI network service provider. So और जो नेटवर्किंग का काम है, EDI का जो नेटवर्क होता है वो भी वो कंपनी प्रोवाइड करती है। तो उसके थ्रू क्या होगा, उस नेटवर्क के थ्रू ये डॉक्यूमेंट सेंड हो जाएगा। अब रिसीविंग कंपनी के EDI डॉक्यूमेंट रिसीव हो गया रिसीविंग कंपनी में, तो EDI ट्रांसलेटर क्या करेगा, इसको इंटरनल फॉर्मेट में कन्वर्ट करेगा।
एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है, एक इंटरनल कंपनी का फॉर्मेट होता है। तो ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट में डेटा जब रिसीव हो जाएगा तो इसे इंटरनल फॉर्मेट में ये EDI क्या करेगा, कन्वर्ट कर देगा, तो ये रिसीवर के पास पहुंच जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस मैंने आपको बताया। देखिए मैंने यहाँ पे स्टेप्स भी लिखे हुए हैं, तो आप इसको भी नोट कर सकते हैं। तो आपने देखा होगा ये सारा प्रोसेस मैंने आपको बोला है तो आपको बहुत ज़्यादा लग रहा है, लेकिन ये जब ऑटोमेटिकली सब होता है तो पता भी नहीं चलता, विद इन मिली सेकेंड से सारा काम हो जाता है। नाउ हम कंपेयर करेंगे ट्रेडिशनल डॉक्यूमेंट एक्सचेंज को और EDI डॉक्यूमेंट एक्सचेंज को, यानी पहले क्या होता था और EDI के थ्रू अब क्या-क्या चेंज आए। पहले क्या होता था, बायर को कुछ ख़रीदना होता था तो वो क्या करता था, buyer makes a buying decision, यानी वो पहले तो फैसला लेता था कुछ ख़रीदने का, फिर create the purchase order and prints it. उसके बाद परचेज ऑर्डर कंप्यूटर पे या अपने लैपटॉप पे क्रिएट करता था, उसके बाद उसको प्रिंट निकालता था प्रिंटर से। EDI में क्या होता है, buyer makes a buying decision, creates the purchase order, वो भी परचेज ऑर्डर क्रिएट करता है EDI में भी, लेकिन वो प्रिंट नहीं करता है, but does not print it. क्यों प्रिंट नहीं करता है? क्योंकि EDI में इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज हो रहा है, यानी इलेक्ट्रॉनिकली हम डेटा को इंटरचेंज कर रहे हैं, कोई फिजिकल फॉर्म में किसी पेपर के थ्रू हम ट्रांस डेटा को एक्सचेंज नहीं कर रहे हैं। वहाँ पे पेपर वर्क EDI में बिल्कुल नहीं होता है। Buyer mails the purchase order to the supplier. अब बायर क्या करेगा, मेल करेगा, हो सकता है वो पोस्ट के थ्रू भेजे, हो सकता है वो फैक्स के थ्रू भेजे। EDI software creates an electronic version of the purchase order and transmits it automatically to the supplier. यहाँ पे क्या हुआ, बायर ने उसको परचेज ऑर्डर प्रिंट किया, उसका उसको मेल किया, फैक्स किया, जिस किसी भी तरह से सेलर के पास भेजा। यहाँ पे क्या हुआ, बायर ने परचेज ऑर्डर जनरेट किया और EDI ने क्या किया, उसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट करके सप्लायर को खुद ही भेज दिया थ्रू नेटवर्क। उसके बाद supplier receive the purchase order and enters it into the order entry system. अब सप्लायर क्या करेगा, उस ऑर्डर को रिसीव करेगा और रिसीव करने के बाद हर ऑर्डर की एंट्री होती है ना, एक एंट्री सिस्टम, एक वो लोग टेबल प्रिपेयर करते हैं, एक कॉपी प्रिपेयर करते हैं जहाँ पे सारी एंट्रीज की जाती हैं। तो सप्लायर उसको एंटर करेगा अपनी एंट्री सिस्टम में। यहाँ पे क्या होता है, suppliers entry system receive the purchase order and update the system immediately on receipt. यहाँ पे क्या हो रहा है, EDI ने जब उस, उस डॉक्यूमेंट को रिसीव किया तो वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली क्या करेगा, एंट्री टेबल को अपडेट कर देगा। Buyer calls supplier to determine if purchase order has been received और supplier mails buyer an acknowledgement of the order. तो यहाँ पे क्या है, बायर क्या करेगा, सप्लायर से रिक्वेस्ट भेजेगा कि क्या आपको मेरा ऑर्डर रिसीव हो गया, या सप्लायर क्या करेगा, अपने आप ही बायर को एक्नॉलेजमेंट दे देगा कि या I have received your order.
यहाँ पे क्या है, suppliers order entry system creates an acknowledgement and transmits it back to the to confirm receipt. तो यहाँ पे जो ऑर्डर एंट्री सिस्टम है, जो EDI सॉफ्टवेयर है सप्लायर के पास, वो ऑटोमेटिकली एक एक्नॉलेजमेंट जनरेट करके किसको भेज देगा, बायर के पास भेज देगा, ताकि बायर को ये कंफर्म हो जाए कि उसका ऑर्डर पहुँच चुका है। EDI डॉक्यूमेंट्स, अब EDI में किन किन डॉक्यूमेंट्स का हम यूज़ करते हैं? इनवॉइसेस का, purchase order, shipping request, acknowledgement देना हो तो, business correspondence letters, business correspondence यानी बिजनेसेस के बीच में जो बहुत सारे लेटर्स होते हैं वो EDI के थ्रू हम भेज सकते हैं। फिनेंशियल इन्फॉर्मेशन लेटर यानी कोई भी फिनेंशियल इन्फॉर्मेशन देनी है तो उसके लिए भी हम इसमें लेटर इसके थ्रू भेज सकते हैं। बहुत सारे फॉर्मेट्स इसमें सपोर्ट करते हैं EDI में, तो बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर होता है ये बिजनेसेस के लिए। Steps in an EDI system, अब EDI सिस्टम कैसे वर्क करता है, स्टेप्स क्या हैं? तो स्टेप फर्स्ट में क्या होता है, a program generates a file that contains the processed document. अब जैसे बायर ने परचेज ऑर्डर जनरेट किया तो EDI में एक प्रोग्राम होता है EDI सॉफ्टवेयर के अंदर, जो क्या करता है, उस डॉक्यूमेंट को क्या करता है, रिसीव करता है। The document is converted into an agreed standard format. उसके बाद वो डॉक्यूमेंट को रिसीव करने के बाद जो सॉफ्टवेयर होता है वो उसको कन्वर्ट करता है एग्रीड स्टैंडर्ड फॉर्मेट, एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है, ताकि अब जाहिर सी बात है बिजनेसेस के बीच में जब कुछ भी डॉक्यूमेंट लिखे जाते हैं उनका एक फॉर्मेट होता है स्टैंडर्ड, ऐसा तो नहीं है कि कुछ भी उल्टा सीधा लिख दिया, तो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है। तो उसको फिर स्टैंडर्ड फॉर्मेट में EDI जो सॉफ्टवेयर है वो खुद कन्वर्ट करता है। जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया था EDI ट्रांसलेटर, तो EDI ट्रांसलेटर जो है ये क्या करता है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है। The file containing the document is sent electronically on the network. अब जब जो जिस फाइल में वो डॉक्यूमेंट रखा हुआ है उस फाइल को क्या किया जाता है, सेंड कर दिया जाता है to the supplier. The trading partner receives the file. अब जो ट्रेडिंग पार्टनर है वो उस फाइल को रिसीव करता है, जो जिसको भी भेजी गई है फाइल वो रिसीव करता है। An acknowledgement document is generated and send to the originating organisation. उसके बाद एक एक्नॉलेजमेंट जनरेट किया जाता है कि yes I have received your document, मुझे आपका डॉक्यूमेंट मिल गया है। ये एक एक्नॉलेजमेंट जनरेट किया जाता है और इसको भेजा जाता है जिस ऑर्गेनाइजेशन ने वो डॉक्यूमेंट भेजा है। अब हम देखते हैं एडवांटेजेस ऑफ EDI सिस्टम, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं इसको यूज़ करने के। Reduction in data entry errors. अब हम डेटा को जब कंप्यूटर में एंटर करते हैं तो हमसे बहुत सारी गलतियाँ हो सकती हैं, तो इन एरर्स से हमको छुटकारा मिल जाता है क्योंकि EDI के थ्रू हमारा सारा काम कैसा हो गया, ऑटोमेटिक हो जाता है। शॉर्टर प्रोसेसिंग लाइफ साइकिल। अब ट्रेडिशनल डॉक्यू-, ट्रेडिशनल डॉक्यूमेंट जब हम एक्सचेंज करते थे तो वहाँ पे हमको प्रिंटर से प्रिंट करना पड़ता था, फिर फैक्स के थ्रू भेजना पड़ता था, तो ये बहुत सारा उसमें मैनुअल काम होता था। इसमें सारा काम ऑटोमेटिक है, इसलिए इसमें प्रोसेसिंग जो है वो बहुत ही शॉर्ट होती है।
Electronic form of data, data electronic form में एक्सचेंज होता है, इसीलिए हमको पेपर वर्क ज़्यादा नहीं करना पड़ता। It is quite easy to transfer और share the data as it is present in electronic format. तो डेटा इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में होता है तो ईजिली हम उसको कहीं भी नेटवर्क के थ्रू भेज सकते हैं। Reduction in paper work, paper work इसमें बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, तो इसीलिए हमको एक पेपर को, पेपर्स को रखने के लिए एक अलग से जगह नहीं बनानी पड़ती, वरना बहुत सारी फाइल्स को क्रिएट करना, फिर उनको मेंटेन करना। जैसे आपने कहीं किसी भी आप ऑफिसेज में, गवर्नमेंट ऑफिसेज में गए होंगे तो आपने देखा होगा बहुत सारी फाइल्स लगी होती हैं, तो उनको मेंटेन रखना ये सब बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। और कंप्यूटर में क्या है, हम जितना भी चाहें डेटा स्टोर कर सकते हैं। कॉस्ट इफ़ेक्टिव, अब ये कॉस्ट इफ़ेक्टिव होता है। कॉस्ट इफ़ेक्टिव क्यों होता है? क्योंकि इसमें मैनुअल प्रोसेसिंग बहुत कम है, हमारा टाइम भी बच रहा है, प्लस जो है फैक्स के थ्रू हम भेज रहे हैं तो उसका ख़र्चा, या हम पोस्ट कर रहे हैं तो वहाँ आने जाने का ख़र्चा, बहुत सारे इसमें ख़र्चे इन्वॉल्व हो जाते हैं ट्रेडिशनल प्रोसेसिंग में, जबकि इसमें सारा काम ऑटोमेटिक हो रहा है तो हमको कोई भी पैसा नहीं खर्च करना पड़ता। स्टैंडर्ड मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, अगर आज के हम बात, आज के टाइम की हम बात करें तो टेक्निकल एरा है, हर चीज़, हर चीज़ टेक्नोलॉजी के थ्रू हो रही है, तो इसीलिए आज का स्टैंडर्ड ही ये है कि हम बिज़नेस में इलेक्ट्रॉनिक डेटा को यूज़ करें, इलेक्ट्रॉनिक डेटा को इंटरचेंज करें। तो ये एक स्टैंडर्ड वे ऑफ कम्युनिकेशन हो गया है EDI आज के टाइम पे। So that's all for this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो इसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you.